एक बार फिर किसानों ने दिल्ली कूच किया है। देश भर के लगभग 200 किसान संगठन अखिल भारतीय किसान समन्वय संघर्ष समिति के बैनर तले दिल्ली पहुंच रहे हैं। 29 और 30 नवंबर को रामलीला मैदान में वो अपनी संसद लगाएंगे और उसके बाद एक विधेयक का प्रारूप तैयार करके केंद्र सरकार को सौंपेंगे। सवाल उठता है कि आखिर बार-बार किसानों को दिल्ली पहुंचने की नौबत क्यों आ रही है। उन्होंने नारा दिया है दिल्ली चलो। कहाँ पे गैप है? कैसे किसानों की बात सरकार नहीं समझ पा रही है, या किसान अपनी बात समझा नहीं पा रहे हैं, या सरकार समझ करके भी अनजान बनी हुई है। इन सारे मुद्दों पे बात करेंगे। मैं हूं vidya shanker tiwari, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। आपको याद होगा 2 अक्टूबर का दिन, जब पश्चिमी उत्तर प्रदेश हरिद्वार से उत्तराखंड के हरिद्वार से जो है किसानों की यात्रा शुरू हुई थी, जिसमें राकेश टिकैत वगैरह जो है उसका नेतृत्व कर रहे थे और 2 अक्टूबर को इसी गाजीपुर में, दिल्ली के गाजीपुर में उस या, वो यात्रा रोक दी गई थी। किसान महात्मा गांधी के समाधि तक पहुंचना चाह रहे थे, लेकिन आ, पुलिस ने को लाठीचार्ज करना पड़ा था, पानी की बौछार डालनी पड़ी थी। बाद में किसानों की आ, सरकार से बात हुई थी और कुछ मांगें मान ली थी। उसमें भी किसानों में फूट पड़ गई थी। फिर किसान तो वापस लौट गए थे, लेकिन किसानों की समस्याएं हल नहीं हुई। लिहाजा इस बार जो है किसानों ने के 200 संगठनों ने, देश भर के किसानों के 200 संगठनों ने अपनी संघर्ष समिति बना करके उसको कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। बी एम सिंह, बी एम सिंह लेखक भी हैं, किसानों की समस्याओं को जानते हैं, समझते हैं, लिखते हैं और किसान फिर एक बार दिल्ली रामलीला मैदान पहुँच रहे हैं। चारों तरफ से दिल्ली के मतलब जितने भी एंट्री पॉइंट हैं उन सारे एंट्री पॉइंट से उनके आने का प्रोग्राम है। आनंद विहार जो है मेन रूट है उनका। तो ये सवाल इसमें भी उभर रहा है कि अब अब किसानों के क्या मांगे। मान ली कि उस समय किसानों की कुछ मांगे मान ली गई थी। उनकी सबसे बड़ी जो मांग है वो स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू करने की मांग है। स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट क्या है? स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट बहुत ही विस्तृत है और वो बताती है कि किसानों का, किसान जो फसल उगाते हैं उसकी लागत किस तरह से निर्धारित किया जाए और कैसे उसकी एमएसपी डेढ़ गुना और दो गुना किया जाए। जब भी एमएसपी सरकार जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य जो घोषित करती है वो घोषित करते समय किन किन फैक्टर का फैक्टर्स का ध्यान रखना है। अब जैसे सरकार ने एमएसपी डेढ़ गुना बढ़ा दी, केंद्र सरकार करे कि हमने तो बढ़ा दिया, लेकिन किसानों की शिकायत है कि आपने जो डेढ़ गुना करने में फार्मूला अपनाया है उस फार्मूले में किसानों का श्रम तो जोड़ा ही नहीं, और भी बहुत सारे उसमें फैक्टर्स हैं जो जोड़ा ही नहीं गया। यानी किसान दिन भर मेहनत करेगा, उसका पूरी परिवार पूरा मेहनत करेगा सालों भर, और और उसके मेहनत का कोई, कोई कॉस्ट उसमें नहीं लगाई जाएगी। इसी तरह से किसानों की मांग है कि उनकी कर्ज माफ़ी की जाए, उनकी फैस जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है उसमें कंपनियों को ज़्यादा लाभ हो रहा है, किसानों को बहुत कम हो रहा है। वो फसल नष्ट होने के लिए जो इकाई का पैमाना तय किया गया है वो ठीक नहीं है। किसान पेंशन की भी मांग कर रहे हैं, कह रहे हैं किसान की कारपोरेट्स की तो ऋण माफ़ करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन किसानों की ऋण माफ़ी में आपको बहुत दिक्कत होती है। आपको ये भी याद होगा कि तमिलनाडु के किसान जब पहुंचे थे दिल्ली में, अर्धनग्न होकर के उन्होंने प्रदर्शन किया था, नॉर्थ ब्लॉक तक पहुंचने की कोशिश की थी, बहुत संघर्ष हुआ था और अल्टीमेटली बेचारे मायूस होकर के वापस लौट गए थे। तो ये सवाल अभी भी बना हुआ है कि आखिर किसान बार बार दिल्ली अपना काम धाम छोड़ करके क्यों आता है और सरकार जो है उसकी बात समझने को क्यों नहीं तैयार होती है, या सरकार जो किसान मांग कर रहे हैं वो सरकार उससे मानना सरकार के बूते की बात नहीं है, सरकार के बस में नहीं है, उतना सरकार के पास पैसा नहीं है। ये सब सोचने समझने वाली बात है। लेकिन एक बात तो है कि आबादी डे बाय डे बढ़ रही है। जो अन्नदाता हैं यानी किसानों के जो फसल है, यदि वो मन से काम नहीं करेंगे, फसल नहीं उगाएंगे तो फिर हम खाएंगे क्या? तो अच्छा, किसान जो है उसमें इंटरेस्ट इसलिए नहीं ले रहा है कि आज के डेट में खेती किसानी जो है घाटे का सौदा हो गई है। तो सोचना तो पड़ेगा कि आखिर इतनी संख्या में जिसका जो कभी किसानी का या खेती का जीडीपी में बहुत उसका योगदान हुआ करता था, वो घट करके जो चौदह पंद्रह परसेंट तक सिमटता जा रहा है खेती किसानी का। तो कैसे काम चलेगा? किसान बार बार कब तक अपना काम छोड़ करके आएगा, गुहार लगाता रहेगा, उसकी नहीं सुनी जाएगी। तो इस पर सोचते समझते रहिए, जो भी इसमें डेवलपमेंट होगा दो दिनों तक उनका रामलीला मैदान में जमवाड़ा हम आपको अपडेट करते रहेंगे और ये आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।